Welcome to Insight Tecs. Here we will learn about power transmission element and control system. Transformer cooling system series को आगे बढ़ाते हुए आज हम देखेंगे transformer की कूलिंग सिस्टम और उसके अंदर OTI and WTI काम कैसे करता है वो। हमने इस चैनल पे बैटरी सेट के बारे में, बैटरी चार्जर के बारे में, CT, breaker, PT, control panel, 11 kV panels, transformer और transformer का टेस्टिंग, इन सब के लिए वीडियोस बना के रखे हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप विजिट करिएगा तो आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल सकती है सबस्टेशन के बारे में। जनरली हमारे पास जो ट्रांसफार्मर्स होते हैं वो transformer का जो इंसुलेशन होता है वो जनरली दो टाइप का होता है। उसमें एक ड्राई टाइप ट्रांसफार्मर्स रहते हैं और जो दूसरे होते हैं वो ऑयल कूल्ड transformer होते हैं, यानी कि ऑयल उसमें इंसुलेशन के लिए भरा हुआ होता है और उस ऑयल से हम winding को ठंडा कर सकते हैं जिससे कि transformer अपनी फुल कैपेसिटी में काम कर सके। जैसे कि हम सब जानते हैं कि transformer जो है वो बहुत ही कॉस्टली इक्विपमेंट है और क्रूशियल इक्विपमेंट है हमारी पावर सिस्टम के लिए। हमारे जो ऑयल फील्ड ट्रांसफार्मर्स रहते हैं उसमें transformer को ठंडा रखने के लिए चार टाइप की कूलिंग सिस्टम्स होती है, जिसमें सबसे पहले होती है O N A N यानी कि ऑयल नेचुरल एयर नेचुरल, उसके बाद O N A F oil natural air force, oil force air natural and जो लास्ट होती है वो ऑयल फोर्स एयर फोर्स। तो इस चार टाइप की कूलिंग्स होती है जो transformer को ठंडा रखने के लिए यूज की जाती है। हम इसको डिटेल में देखते हैं कि ये किस तरह से काम करती है। जैसे कि हमने देखा कि जो ट्रांसफार्मर्स का ऑयल जो होता है वो कूलिंग के लिए जो फोर्थ सिस्टम रहता है कि ऑयल फोर्स एयर फोर्स, तो एयर फोर्स के लिए हम फिन्स के ऊपर फैंस लगाते हैं और ऑयल फोर्स के लिए हम पंप लगाते हैं जो रेडिएटर के पाइप में लगता है कि जिससे ऑयल फास्ट जाए, जो हमने आगे के वीडियोस में देख लिया है। तो ये जो दोनों होते हैं वो transformer के कूलिंग कंट्रोल बॉक्स के साथ कनेक्ट होते हैं और कूलिंग कंट्रोल बॉक्स जो होता है उसके अंदर OTI WTI रहते हैं। जैसे कि OTI या तो WTI कोई एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे पहुंच जाए तो एक कांटेक्ट क्लोज होता है और उसकी वजह से हमारे ऑयल या तो फैंस, ऑयल पंप या तो फैन चालू होते हैं और बंद होते हैं। तो आज हम देखेंगे कि OTI WTI में ऐसा क्या होता है कि जिससे वो इस फैन और कूलिंग पंप को कंट्रोल करता है। हमने transformer के ऑक्सिलरी प्रोटेक्शन वाले video में देखा था कि जो OTI and WTI जो होते हैं वो हमारी प्रोटेक्शन सिस्टम के साथ कनेक्ट होते हैं, और जिसमें आ, हमने देखा था कि WTI में winding CT भी होती है। ठीक है, तो वहाँ पे हमारे जो दो कांटेक्ट थे वो दो कांटेक्ट, एक अलार्म का कांटेक्ट था कि टेम्परेचर हाई हुआ है और दूसरा ट्रिप का कांटेक्ट था कि टेम्परेचर इतना हाई हो गया है कि हमारा transformer ट्रिप हो जाए। तो ये सिस्टम जब हमारा transformer oil natural air natural पे चल रहा है तब होता है, जो कि हमारे 66 केवी के ट्रांसफार्मर्स होते हैं जो 10 एमवीए या तो 20 एमवीए तक होते हैं, तो उसमें इस तरह की सिस्टम्स होती है। जब transformer 20 एमवीए से बड़े होते हैं तो उसमें OTI में दो दो स्विच की जगह चार चार स्विच वाले OTI WTI रहते हैं, जिसमें क्या होता है कि जो एक्स्ट्रा दो स्विचेस है वो हमारी कूलिंग कंट्रोल के लिए काम आती है। तो जो भी हमारे हाई एमवीए वाले ट्रांसफार्मर्स रहेंगे तो उसमें इस तरह से चार कंट्रोल स्विच रहेगी जो कि हमारे कूलिंग सिस्टम के लिए काम आएगी। तो आप देखते हैं कि ये जो कंट्रोल स्विचेस है वो काम किस तरह से करती है और हमारा OTI और WTI किस तरह से काम करता है। हमारे जो transformer होते हैं उसके अंदर जो OTI होते हैं वो इस तरह से होता है और WTI होते हैं इस तरह से होते हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है वो देखते हैं कि अगर हम इसको अंदर से देखें तो किस तरह से दिखते हैं। जैसे कि ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं हम कि यहाँ पे दो बेलोज दिए गए हैं और ये दो बेलोज जो है वही काम करते हैं हमारे टेम्परेचर को आ, इंडिकेट करने के लिए। देखिए इसका कनेक्शन इस बेलो से है और ये बेलो जो है वो इस शाफ्ट के साथ कनेक्टेड है और ये शाफ्ट जो है वो हमारे इंडिकेटर को चेंज करती है। ठीक है, तो इस तरह से ये OTI है। और जब WTI होता है तो WTI में एक यहाँ पे शंट रहता है और एक यहाँ पे एक हीटर रहता है, बेलो हीटर। तो क्या है कि वो बेलो के अंदर के गैस को हीटिंग करेगा और उससे हमारा WTI का टेम्परेचर जो होगा वो सेंस होगा। ठीक है, तो इस तरह से होता है। अभी देखते हैं कि ये पूरा किस तरह से अंदर सब चीजें होती है, पहले वो देख लेते हैं।
हमारे जो transformer होते हैं उसमें OTI WTI रहता है। उसमें आपने देखा होगा कि जो transformer की मेन बॉडी है उसके ऊपर एक कैपिलरी लगी होगी जो कि टेम्परेचर को सेंस करती होगी, और वो स्टील की पाइप होगी जो कि डायरेक्ट OTI या तो WTI तक पहुंचती होगी। तो इस तरह से ये स्टील की पाइप OTI WTI में पहुंचती है। उसके अंदर दो कॉपर वायर होती है और वो OTI WTI में फिक्स होती है। अभी OTI WTI के अंदर क्या होता है कि इस तरह से बेलोज होते हैं, दो बेलोज होते हैं। जो दो बेलोज हैं वो एक दूसरे के साथ इस तरह से कनेक्ट रहते हैं, यानी कि ये पिस्टन टाइप रहता है। ये बेलो बड़ा होता है तो ये अंदर की ओर जाता है और इसको ऊपर की ओर खींचता है, राइट। और आ, इसका जो टेम्परेचर का वायर जो होता है उसका कनेक्शन इस तरह से होता है कि एक बेलो में वो टेम्परेचर का वायर जाता है और दूसरी तरफ से उस बेलो में जो वायर निकलता है वो आ, यहाँ पे सील होता है। सेम उसी तरह से जो दूसरा वायर आता है टेम्परेचर का वो दूसरे बेलो में जाता है और वो भी सामने की ओर दूसरे वायर में सील होता है, राइट। यानी कि इन के अंदर कोई गैस भरी होगी कि जो गैसेस जो है वो टेम्परेचर के हिसाब से मैक्सिमाइज होती होंगी और उससे क्या होता है कि ये बेलो जो है वो एक्सपैंड होता है, सही है। तो क्या होगा कि जब भी कोई टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये एक्सपैंड होगा और उससे क्या होगा कि ये यहाँ से ऊपर की ओर एक्सपैंड होगा। लेकिन यहाँ पे नीचे क्या होता है कि और एक शाफ्ट होती है और वो शाफ्ट यहाँ पे एक मैकेनिज्म के साथ कनेक्ट होती है और यहाँ पे जो होता है यह फिक्स होता है। और जब भी बेलो ज़्यादा एक्सपैंड होगा तो क्या होगा कि ये जो शाफ्ट है वो नीचे की ओर जाएगी, जिससे क्या होगा कि ये पॉइंटर है वो नीचे की ओर जाएगा। तो उसके साथ हमने यहाँ पे एक शाफ्ट और लगा रखी है कि जो शाफ्ट नीचे की ओर जाएगी और इसमें यहाँ पर सेंटर में हमारा पॉइंटर रहेगा। तो क्या होगा कि जब भी ये शाफ्ट नीचे की ओर जाएगी तो ये पॉइंटर जो है वो इस तरह से बढ़ेगा। तो यहाँ पर हमारा जो टेम्परेचर इंडिकेटर होता है वो रहता है। अभी ये जो पॉइंटर है, पॉइंटर के आसपास हमारी लिमिट स्विच रहेगी कि जो हमारे टेम्परेचर को सेंस करेगी कि इतने टेम्परेचर पे ये ऑपरेट होती है और इतने टेम्परेचर पे ये होती है, और उसका जो वायरिंग होता है वो इस तरह से हमारी हाँ बाहर वायर में आता है। तो ये जो यहाँ पे दो स्विचेस है वो हमारी अलार्म और ट्रिप की स्विचेस है यहाँ पर।
ठीक है, तो इस तरह से हमारा OTI जो होता है वो काम करता है। और जैसे ही यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा कि ये फोर्स करेगा जिससे ये ऊपर की ओर जाएगा, लेकिन ज़्यादा टेम्परेचर होने की वजह से यहाँ पर भी फोर्स होगा और ये जो बेलो है वो नीचे की ओर जाएगा और उससे क्या होगा कि ये जो शाफ्ट है वो नीचे की ओर जाएगी और हमारा जो पॉइंटर है वो ज़्यादा टेम्परेचर दिखाएगा। तो इस तरह से हमारा OTI जो है वो काम करता है। अब हम अगर WTI की बात करें तो WTI में किस तरह से होता है कि आपने देखा होगा कि WTI में दो वायर्स होती है। तो जो दूसरी वायर होती है वो हमारी transformer में जो winding CT है वहाँ से आती है और वो जो वायर है वो वायर का कनेक्शन यहाँ पर एक हीटर रहता है, बेलो हीटर, उसके साथ कनेक्ट होता है इस तरह से। WTI CT यहाँ पे आती है और वो एक रिहोस्टेट जो होता है हमारा उससे कनेक्ट होके फिर हीटर में जाती है। और WTI CT से जो करंट आता है वो करंट की वजह से ये हीटर जो होता है वो हीट होता है और उसकी वजह से अंदर की गैस थोड़ी और ज़्यादा गर्म होती है और उससे हमारा जो WTI का टेम्परेचर है वो OTI से थोड़ा ज़्यादा दिखाता है। तो इस तरह से हमारा WTI काम करता है। अभी अगर हम बात करें EHV transformers में तो उसमें जब फैन कंट्रोल करना है और हमारे पंप कंट्रोल करने हैं तो उसके लिए ये जो यहाँ पे दो स्विच लगी गई गई है वहाँ पर और दो स्विच लगी होती है और उन दोनों स्विचेस का कनेक्शन यहाँ पे रहता है जो कि हमारा फैन ऑन और पंप ऑन के लिए यूज करते हैं। तो इस तरह से हमारा OTI and WTI जो कि हमारे नॉर्मल transformer जो 20 MVA तक होते हैं उसका, और उससे ज़्यादा जो 100 MVA, 150, 160 MVA का जो transformer होता है उसके लिए इस तरह से OTI and WTI काम करता है। जैसे कि हमने ड्राइंग में देखा तो देखिए यहाँ पे ओरिजिनल हमारा जो WTI होता है उसके अंदर इस तरह से होता है। देखिए ये दोनों कैपिलरी से आया है और कैपिलरी से यहाँ पे इस बेलो में कनेक्ट हुआ है और ये बेलो यहाँ पर इस बेलो से इस तरह से कनेक्ट है और कैपिलरी से जो दूसरा वायर आया वो यहाँ पे आया है। सही है। अभी अगर हमें यहाँ पे एडजस्टमेंट करना है, कुछ करेक्शन करना है तो यहाँ पर जो ये स्क्रू है उससे हम कनेक्ट करेक्शन कर सकते हैं टेम्परेचर के लिए, जो कि हमारा जो थर्मोमीटर एक और थर्मोमीटर रहेगा उसके साथ हम उसको करेक्ट कर सकते हैं कि भाई इतना टेम्परेचर अभी है तो इतना दिखाना चाहिए। और ये जो है हमारी वो नीडल है, इसके पीछे यहाँ पर हमारा जो डायल होता है वो लगा हुआ होता है। और देखिए यहाँ पर जो ये वाइट कलर का है वो हमारा हीटर है। W T I C T से जो कनेक्शन आते हैं वो यहाँ पर कनेक्ट होते हैं और जिससे ये हीट होता है और हमारा ये जो बेलो है वो ज़्यादा एक्सपांड होता है। जैसे कि हमने आगे देखा था कि जो WTI के लिए हीटर के लिए जो वायर आता है वो वायर शंट से होके आते हैं, तो ये शंट इस तरह से यहाँ पे होता है और जिससे एडजस्ट किया जा सकता है। जैसे कि यहाँ पे है कि पाँच एम्पियर पर 16 डिग्री टेम्परेचर दिखाएगा, तो ये जो एडजस्टमेंट होता है वो इस शंट से किया जाता है कि शंट को हम ज़्यादा कम करें तो उससे हमारा जो ग्रेडियंट है और WTI का वो यहाँ पर सेट होता है। तो इस तरह से हमारा WTI जो है वो काम करता है। और जैसे हमने ड्राइंग में देखा था कि जो पॉइंटर होता है वो पॉइंटर यहाँ पे है और ये पॉइंटर के साथ ही ये डायल कनेक्ट होता है और ये डायल के साथ हमारी यहाँ पे लिमिट स्विच जो होती है वो कनेक्ट होती है, जिसको हम इस स्क्रू की मदद से सेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे 90 डिग्री पे सेट किया हुआ है और यहाँ पे 95 डिग्री पे सेट किया हुआ है, सॉरी यहाँ पे 85 डिग्री पे सेट किया हुआ है। तो ये जो स्विच है वो 85 पे ऑपरेट होगी और ये जो स्विच है वो 90 पे ऑपरेट होगी। इस तरह से यहाँ पे ये एडजस्टमेंट किया हुआ है। इस तरह से आपको सब जो O T I W T I है आपके, उसमें आपको ये एडजस्टमेंट करने को मिल जाएगा। और जैसे हमारी बात हुई थी कि अगर आपको टेम्परेचर करेक्शन करना है तो वो इस स्क्रू से कर सकते हैं। वैसे सारे के सारे जो हमारे नए O T I W T I आते हैं वो ड्यूली टेस्टेड ही होते हैं, तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं रहती है। हमारे जो transformer होते हैं उसमें हमें सिर्फ इसी को एडजस्टमेंट करना होता है कि हमें कितने टेम्परेचर पे ट्रिप चाहिए या कितने टेम्परेचर पे अलार्म चाहिए। और अगर हमारे ई एच वी transformer है तो उसमें हमें कितने टेम्परेचर पे हमारा पंप ऑन होना चाहिए और कितने टेम्परेचर पे हमारा जो फैंस है वो ऑन होने चाहिए, उसका सेटिंग यहाँ पे आप कर सकते हैं।
देखिए यहाँ पर जो कनेक्शन डायग्राम है वो दिखाया गया है कि S1 यानी कि अलार्म की स्विच के कनेक्शन है, S2 यानी ट्रिप के स्विच का कनेक्शन है और यहाँ पर रेड एंड ब्लैक वायर है जो कि हमारे WTI CT यानी कि winding CT से जो आता है वो कनेक्शन यहाँ पे होता है। तो इस तरह से हमारा OTI and WTI काम करता है। तो हमारी कूलिंग सिस्टम जो होती है transformer की वो ऑटोमेटिक किस तरह से काम करती है और उसका जो यूज़ है वो OTI और WTI की स्विचेस से करते हैं, वो आगे हम पूरा circuit देख के सीखेंगे और उसमें हम ऑटो पे रखें तो किस तरह से ये ऑटो में फैन या तो पंप चालू हो जाएंगे वो देखेंगे। सो, देखते रहिए Insight Tecs and thank you for watching. Thank you.